एक भक्त ने क्या खूब कहा है त्रिलोचन महादेव से अपने दिल की बात। गर्मी में भी ठंडक का एहसास होता है, दुख में भी सुख का एहसास होता है। त्रिलोचन महादेव की धरती पे जन्म लेने के बाद मानो दिन दुखी एवं निर्धन होते हुए धनवान होने का एहसास होता है। अकेला होने पर भी समस्त संसार का साथ होने का एहसास होता है। पीपलाद कुण्ड से एक लोटा जल अर्पित करने के बाद मानो डूबती जीवन की नाव भी किनारे लगने का एहसास होता है। नित्य प्रतिदिन संध्या आरती में सम्मिलित होने के बाद मानो स्वयं प्रभु को अपने हाथों से भोग लगाने का एहसास होता है। मन में अधूरी भक्ति होने पर भी श्रावण मास में त्रिलोचन वासियों के जनवरी से जनवरी में श्रद्धा भाव पूर्ण भक्ति का एहसास होता है। आपके भक्तों का बढ़ता कारवा देखकर मानो स्कंद पुराण में वर्णित सत्य कथा कृतार्थ और भक्तिमय होने का एहसास होता है। मनोकामना न होने पर भी मनोकामना पूर्ण होने का एहसास होता है। श्रावण मास में त्रिलोचन महादेव के धरती में मानो ऐसा लगता है कण कण में बाबा त्रिलोचन महादेव का वास होने का एहसास होता है। त्रिलोचन महादेव बाबा की जय।